Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं NTA NET paper 1 से रिलेटेड करंट अफेयर का पार्ट थ्री। दो वीडियो मैंने ऑलरेडी इस पे अपलोड कर दी हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दी गई है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि जब भी हम वीडियो डालें तब तक आपको जो है नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो हमारे चैनल पर पूरा का पूरा जो जितना भी NTA NET paper 1 का टॉपिक है उन सभी की रिवीजन वीडियोस लगातार डाली जा रही है जब तक कि आपका exam नहीं हो जाता। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन ये है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा प्रतियोगी परीक्षा के लिए प्रथम चरण की परीक्षा हेतु किस एजेंसी का गठन किया गया है? तो अभी तीन दिन पहले ही बनाया गया है एनआरए को, ठीक है, एनआरए। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन उठेगा कि ये तीन दिन पहले का करंट अफेयर क्या पूछा जाएगा exam में? तो मैं बता दूं कि दो दिन पहले का भी जो है करंट अफेयर पूछा जाता है ऑनलाइन एग्जाम्स में, ठीक है। अगर आपने कभी एसएससी वगैरह का exam दिया हो तो आपको ज़रूर पता होगा कि दो दिन पहले का भी करंट अफेयर जो है पूछ लिया जाता है, क्योंकि ये ऑनलाइन परीक्षा है, इसमें पेपर जो है प्रिंट करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है, रातों रात इसमें पेपर तैयार किए जाते हैं, तो इसलिए एक दो दिन पहले की भी करंट अफेयर की न्यूज़ आपसे पूछी जा सकती है। तो चलिए, एनआरए का जो है गठन किया गया है, इसका जो पूरा नाम है वो है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, हिंदी में इसे हम कहेंगे राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी, ठीक है, राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी, इसका गठन किया गया है, ठीक है। और, और भी ऑप्शन दे रखे हैं जैसे सीबीएसई, सीबीएसई के बारे में भी यहाँ पर आपको कुछ बातें जान लेनी है। इसका जो गठन किया गया है वो किया गया था तीन नवंबर उन्नीस सौ बासठ को सीबीएसई का, ठीक है। और इस समय जो उसके चेयरमैन हैं उनका नाम है मनोज, मनोज आहूजा, ठीक है, मनोज आहूजा। और इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, वो है नई दिल्ली में, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और एनटीए के बारे में भी कुछ बातें आपको याद होनी चाहिए क्योंकि अभी हाल ही में काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो एनटीए के अगर मैं गठन की बात करूं तो इसका गठन किया गया था नवंबर दो हज़ार सत्रह में, और इसके जो इस समय चेयरमैन हैं विनीत जोशी हैं, विनीत जोशी। और इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली में है, ठीक है। और इसके बारे में एक चीज़ और, इसका जो मोटो है ये भी exam में पूछा गया था, मोटो आपको याद रखना है। इसका मोटो है एक्सीलेंस इन असेसमेंट, एक्सीलेंस इन असेसमेंट इसका मोटो है। ठीक है, इतने पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। देखिए वीडियो अगर पसंद आता है, ऐसे इस तरह की वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें, ठीक है, तभी जो है इससे प्रोत्साहन मिलता है आगे की वीडियो बनाने के लिए। और अगर आप हमारी पहले की वीडियोस देखना चाहते हैं, पहला और दूसरा पार्ट करंट अफेयर का अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है फॉर मोर वीडियो के नाम से ही, ठीक है, वहाँ क्लिक करते आपको सभी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा ली जाने वाली सामान्य पात्रता परीक्षा कितने स्तर पर कराई जाएगी? अभी हाल ही में सरकार ने जो है सीईटी exam की बात कही है, तो ये इसे हिंदी में हम कहेंगे सामान्य पात्रता परीक्षा। तो ये कितने स्तर पर कराई जाएगी? तो ये करवाई जाएगी तीन स्तर पर, ठीक है। इसमें जो है पहला स्तर जो होगा वो दसवीं के छात्रों के लिए होगा, जिन्होंने सिर्फ दसवीं पास कर रखी है। दूसरे स्तर की जो परीक्षा होगी वो बारहवीं के छात्र के लिए, तीसरा जो होगा वो स्नातक यानी कि ग्रेजुएट छात्रों के लिए, ठीक है, जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखी है। तो तीन लेवल पर ये होगी, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीईटी की परीक्षा किस समूह के पदों के लिए कराई जाएगी? तो सीईटी की जो परीक्षा होगी ये करवाई जाएगी ए और बी दोनों समूह के लिए, ठीक है, सॉरी बी और सी होगा यहाँ पर, बी और सी, ठीक है, ये ऑप्शन गलत हो गया है, बी और सी होगा इसमें, ठीक है। तो मैं बता दूं, पहले ये परीक्षाएं जो होती थी वो तीन संस्थाएं लेती थी, एक आरआरबी, ठीक है, एसएससी और आईबीपीएस, ठीक है, ये तीन संस्थाएं परीक्षाएं लेती थी। हालांकि अभी भी ये संस्थाएं परीक्षाएं लेंगी, लेकिन ये जो इनका पहला पेपर होता था ना, प्रथम स्तर की जो परीक्षा होती थी, अब वो सीईटी के रूप में ली जाएगी सरकार के द्वारा, ठीक है, यानी कि एनआरए लेगी ये परीक्षा। और जो दूसरा तीसरा जो भी परीक्षा होती है इसकी, वो ये संस्थाएं खुद लेंगी। इससे होगा ये कि इन संस्थाओं का जो बोझ है अब कम हो गया है, ठीक है। अगर आप देखना चाहते हैं स्पेशल वीडियो एनआरए के ऊपर तो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट है, सीईटी की परीक्षा का आयोजन कितने आकांक्षीय जिलों में होगा, यानी सेंटर जो है इसके कितने जिलों में बनाए जाएंगे? तो उसका सही आंसर है 117 जिलों में, ठीक है, 117 आकांक्षीय जिलों जो हैं वहाँ पर सीईटी के जो, जो है सेंटर्स बनाए जाएंगे। नेक्स्ट है, सीईटी की परीक्षा का आयोजन कितनी बार कराया जाएगा? तो याद रखें ये जो परीक्षा होगी वो होगी वर्ष में दो बार, यानी एक साल में दो बार करवाई जाएगी ये परीक्षा। और अगर आप एक बार जो है इस परीक्षा को पास कर लेते हैं तो आपके पास तीन साल तक की वैलिडिटी आ जाएगी, यानी कि अगर आप exam देना चाहते हैं आरआरबी का या फिर एसएससी का या फिर आईबीपीएस का, ठीक है ना, आईबीपीएस एक संस्था है जो कि बैंक से संबंधित जो पद होते हैं उनके लिए छात्रों का चुनाव करती है, ठीक है, लोगों का चुनाव करती है। तो इन तीनों ही exam में आप अप्लाई कर सकते हैं दूसरे पेपर के लिए, ठीक है। अगर आपने पहला सीईटी का पेपर पास कर रखा है तो तीन साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। पहला पेपर आपको देने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने इसे पास कर रखा है तो तीन साल तक। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत की पहली शिक्षा नीति किस समिति की सिफारिश पर आधारित थी? ठीक है, स्वतंत्र भारत की पहली शिक्षा नीति किस समिति की सिफारिश पर आधारित थी? तो उसका सही आंसर है कोठारी कमीशन। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि कोठारी कमीशन की जो स्थापना है वो कब की गई थी? ठीक है, आप मुझे कमेंट में बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 किस शैक्षिक मॉडल पर आधारित है? या मंडल नहीं आएगा या मॉडल आएगा, ठीक है। किस शैक्षिक मॉडल पर आधारित है? Five plus six plus four या फिर five plus two plus two plus two plus four या फिर five plus three plus three plus four या फिर four plus four plus four plus three. सही आंसर है option number C. Option number C जो है इसका सही आंसर है, क्योंकि five plus three plus three plus four में जो है अब स्कूली शिक्षा होगी। पहले क्या होता था, टेन प्लस टू होती थी, दसवीं के बाद दो क्लास अगर आपने पढ़ ली तो आप ट्वेल्थ पास हो जाते थे, ठीक है, टेंथ के बाद दो क्लास। अब क्या कर दिया गया है, पहला जो लेवल होगा वो पांच भागों में बांट दिया गया है, जिसमें L K nursery, L K G, U K G, first और सेकंड आएंगे। फिर तीन साल जो होगी पढ़ाई उसमें आएगा थर्ड क्लास, फोर्थ क्लास और फिफ्थ क्लास। फिर उसके बाद तीन साल का जो लेवल होगा उसमें sixth class, seventh class, eighth class और फिर इसमें ninth class, tenth class, eleventh class, sorry eleventh class और ये ट्वेल्थ क्लास। तो इस तरीके से स्कूली जो शिक्षा है उसको चार वर्गों में विभाजित कर दिया गया है। अगर छात्र जो है, पहले क्या होता था, अगर छात्र नौवीं के बाद या फिर आठवीं के बाद पढ़ाई छोड़ देता था तो उसकी पढ़ाई का कोई महत्व नहीं रह जाता था। अब क्या है कि अगर जो कोई छात्र अगर बीच में पढ़ाई छोड़ता है तो उसको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो कि मान्य होगा हर जगह, ठीक है। तो इस तरीके से जो है शिक्षा को बांटा गया है। ओके, नेक्स्ट है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? कल मैंने क्वेश्चन जो दिया था वो यही था कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम अब बदल के रख दिया गया है शिक्षा मंत्रालय, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय। तो यहीं पे अब एक दो क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूं, जैसे कि क्या आप बता, चलो मैं ही बता देता हूं कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखें राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है ये मनाया जाता है ग्यारह नवंबर को, ठीक है। और शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? शिक्षक दिवस ये मनाया जाता है पाँच सितंबर को, ठीक है। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 सितंबर को, 8 सितंबर को, ठीक है। बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 14 नवंबर को मनाया जाता है। आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, इंटरनेशनल टीचर डे, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको मुझे कमेंट में बताना है। कल अधिकतर लोगों ने जो है जवाब दिए थे उसके लिए और अधिकतर लोगों का जो जवाब था वो सही था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति के तहत स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा कौन बनाएगा? ठीक है, क्या पढ़ाना है, कौन सा चैप्टर पढ़ाना है, ये कौन तय करेगा? ये करेगा ऑप्शन नंबर डी एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के द्वारा जो है ये तय किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों की प्रगति के मूल्यांकन के लिए नामक, सॉरी नामक नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ होगा मानक, ठीक है, मानक। ओके, छात्रों की प्रगति के मूल्यांकन की मूल्यांकन के लिए मानक निर्धारित निकायों के रूप में किसका गठन किया जाएगा? ठीक है, कि छात्रों की कितनी प्रगति हो रही है इसका इवैल्यूएशन के लिए एक एक जो है कह सकते हैं कि संस्था का गठन किया जाएगा। तो कौन सी रहेगी जिसे नाम दिया गया है परख, ठीक है ना, P A R A K H, परख नाम दिया गया है, ठीक है। इसका उद्देश्य ये होगा कि छात्रों की प्रगति हो रही है शिक्षा में या नहीं हो रही है, ये सब देखना, उनका मूल्यांकन करना। नेक्स्ट है, वर्ष 2030 तक अध्यापन के लिए कैसी या कौन सी डिग्री योग्यता का चार वर्ष का होना अनिवार्य हो? कौन सी डिग्री के लिए योग्यता का चार वर्ष का होना अनिवार्य होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बीएड, ठीक है। 2030 के बाद उन्हीं लोगों को जो है शिक्षक बनने दिया जाएगा जो जिन्होंने चार वर्ष की बीएड कर रखी होगी, ठीक है, 2030 के बाद। और अगर किसी ने पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद जो है बीएड की है तो उसे एक वर्ष का बीएड का जो है डिप्लोमा दिया जाएगा, वो भी जो है अपने विषय क्षेत्र में जो है अध्यापक बन सकता है, ठीक है। तो चार वर्ष की बीएड अनिवार्य हो जाएगी 2030 तक। तो ये भी आपको इसमें याद रखना है। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और अगर आप हमारी पहले की वीडियोस देखना चाहते हैं तो लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन में, जहां पर आप क्लिक करके लगभग सभी हमारी वीडियोस देख सकते हैं। NTA NET paper 1 पर जो है हर टॉपिक पर वीडियोस आपको वहां पर मिल जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.